तो रायता बनाने के लिए मैंने यहां पर आधा लिटर दही ले ली है और इसमें मैं डाल रही हूं आधा कप पानी पानी हम इसमें बहुत जादा नहीं डालेंगे क्योंकि जो रायता होता है वो थोड़ा गाड़ा होता है तभी अच्छा लगता है और पानी को इसमें हम डा तो इसे हम रायते बना कर तैयार करेंगे तो इसे हमें अच्छे से फेट लेना है पास्तरा के रायते बनाने के लिए सबसे पहले मैं बनाने वाली हूं पुदीना का रायता पुदीने के रायते के लिए मैंने आपर थोड़े से पुदीने के पत्ते ले लिए हैं इसकी हम सब सबसे पहले चटनी बना कर तैयार कर लेंगे पुदीने की चटनी बनाएंगे और उसके बाद हम उसे पुदीने की रहते में डालेंगे अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हरी धनिया थोड़ा सा इसमें हम डालेंगे नमक नमक आप स्वाधनवसार डालें दो इसमें हम कट लिख दूर पूदीना की चत्नी गालो लिख स्वाधन सोर तुम लिख सब्सक्राइब करो यहांद मैं काला कथ शक्रणा दैलें काला नमक काहिद अपने कायो दुद्लमक पशोच इसमें हम कटा हुआ हरा धनिया भी डाल रहें उपर से यह हमारा जो पुदीने की चटनी है इसके टेस्ट को थोड़ा और एनहेंस कर देगा और अब हम इसे वापस एक बार मिक्स कर लेंगे तो यह देखे हमारा बहुत ही टेस्टी पुदीने का रायता तयार है इसे हम एक सर्विंग बावल में सर्व कर लेंगे और इसके उपर से हम थोड़ा सा पुदीने का पत्ता इस तरीके से रख देंगे तो यह देखे कितना सुंदर दिख रहा है और बहुत ही थोड़ा सा इस पे हम जीरा पाउडर डालेंगे यह बुना हुआ जीरा हमने लिया है और अब बनाने जा रहे हैं मिक्स वेज रैता इसके लिए हम ने फिर से आधा कप दही ले लिया है इसे हम इस बावल में निकाल लेंगे और अब हम इसमें कटी हुई सब्जियां डालेंगे सब्जियां आप इसमें अपने स्वाधनुसार कोई भी डाल सकते हैं तो यहां पर मैंने चोटा-चोटा कटा हुआ प्याज ले लिया है यह लगबक दो चम्मच प्याज दो चम्मच मैंने यहां पर टमाटर ले लिया है इसे हम इसमें डाल देंगे और मैंने यहां पर दो चम्मच कदू कसकरा हुआ खीरा ले लिया है इसे में मैं डालूंगी एक चम्मच इसमें मैं डाल रही हूँ हरा धनिया और एक मैं डाल रही हूं कटीवी हरी मिर्च और 2 चमबच में खीरा डाल रही हूं जो कि इस तरीके से मैंने थोड़े बड़े पीसित में कट किया है और इसके साथ हैं इसमें प्रिदा जीरा का पाउडर जो की बुना हुआ जीरा हमने लिया है एक चौथा चमबच इसमें हम काला नमक डाल रहे है नमक आपने स्वाध अनु और अब हम इन सबी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे. मैंने यहां पर लाल मिर्च इसमें नहीं डाली है. अगर आपको लाल मिर्च पसंद है तो आप इसमें डाल सकते हैं. मुझे रायते में लाल मिर्च का टेस्ट अच्छा नहीं लगता इसलिए मैंने यहाँ पर नहीं डाला है तो ये देखिए हमारा बहुती यम्मी मिक्स वेज रायता रेडी हो गया है इसे हम एक सर्विंग बाउल में सर्व कर लेंगे इसे हम थोड़ा सा उपर से गार्निश कर लेंगे थोड़ा सा में इस पर कटा हुआ हरा धनिया डाल रहीं और थोड़ा सा इस पर हम डालेंगे जीरा पाउडर तो ये देखिए हमारा मिक्स वेज रायता कितना अच्छा दिख रहा है जितना ही आपको देखने में टेस्टी लग रहा है उससे कही जादे खाने में टेस्टी लगता है और अब हम बनाएंगे खीरे का रायता इसके लिए मैं यहाँ पर आधा कप फिर से दही ले लिया है और अब मैं इसमें डालूंगे दो चम्मज कद्दू कस किया हुआ खीरा और इसके साथ ही अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मज बारीक कटा हुआ खीरा इस तरीके से आप दोनों तरीके से इसमें खीरा डालेए बहुत ज़्यादा यम्मी बनता है यानि कि बहुत ज़्या एक चम्मच इसमें हम डाल रहे हैं सफेध नमक एक चम्मच इसमे में डाल रहे हूँ कटा हुआ हरा धनिया और अब इन सब चीजों को मिक्स कर लेंगे अच्छे से तो ये देखिए हमारा बहुत ही यमी क्यूकंबर रायता यानि कि खीरे रायता त्यार है इसे भश्र्भ कर लें है अब हम बनाने वाले हैं MIXFRUIT रायता अुसके लिए मैंने सब्सक्राइब गड़ने, आधा कप दभी हिसमें पिसी हुई चीनी देंगे चीनी आप अपने डालें भी स्वादंस्वारी डालें इसमें जो भी फ्रूट्स आपको पसंद है आप इसमें डाल सकते हैं तो थोड़ा सा मैं इसमें बचा लिया है गार्निश करने के लिए एक चोथा ही चम्मच इसमें मैं डाल रही हूं भुना हुआ जीरा एक पिंच इसमें हम नमक ताल रहे हैं और हम इन सब चीजों को मिक्स कर लें करेंगे उपर से थोड़ा सा गार्निश कर लेंगे तो यह देखे हमारा रायता कितना यम्मी दिख रहा है तो लास्ट में हम बनाने जा रहे हैं लौकी का रायता यह बहुत ही हल्दी होता है इसके लिए मैंने ले लिया है आधा कप दही मैंने यहां पर एक चोथाई कप उ दाल रहे हैं यह खाने वाला नमक एक चोथाई चममची इसमें मैं डाल रहे हूं काला नमक नमक आप अपने स्वाधन सा डाले एक चोथाई चममच इसमें हम पिसा हुआ जीरा पाउडर डाल रहे हैं लगबग एक चममच इसमें हम कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे एक मैं कटिय ह्यारी मिर्श दाल रही हुं अब नहीं थाओने हरे शची से रुब एक शåकी काट हुआ मिक्स काट्रीट और थोड़ा सा उपड़ से में डालेंगे जीरा पौडर यह भुना हुआ जीरा पौडर है तो यह देखिए हमारे पांस तरह के रायते बनकर तयार हैं यह है यह ल्दी होने के शाथ हमारे खाने का टेस्स दोगना कर देते हैं तो आप भी इस रेसिपिको अपने घर पर ट्र ताकि आगे आने वाली और भी वीडियो की नोडिफिकेशन आपको मिलती रहें